दोस्तों नमस्कार, न्यू TRADERS DAILY HELP में आपका स्वागत है। मैं हूं राजेंद्र यादव। आज Bank Nifty का एक्सपायरी थी। देखिए Bank Nifty यहाँ पे ओपन हुई है। ये कल का है, ये कल का है, आज का नहीं है। Bank Nifty यहाँ पे ओपन हुई, ये है लो। अभी आपको लो और हाई, लो, लो हाई मार्क कर देते हैं। देखो Bank Nifty का लो और हाई मार्क कर दे रहा हूँ। ये है हाई, ये है, ठीक है। अब आप देख लो Bank Nifty यहाँ पे ओपन होती है, पहले ऊपर की तरफ जाती है और फिर नीचे आती है, यहाँ पे आके क्लोज करती है, क्लोज करके फिर ये ऊपर की तरफ जाती है और फिर ऊपर जाके ये दूसरी कैंडल है। फिर देखो या ये एक सेटअप, सेटअप देख लो, आज सेटअप भी दिखा रहा हूँ आपको। देखो ये नीचे आती है, यहाँ नीचे आई, नीचे आके फिर ऊपर गई। यही सेटअप मैं बार बार बताता हूँ। ये देखो ये स्विंग है, स्विंग के ऊपर क्लोज करी इसने और क्लोज करने के बाद फिर ऊपर गई, ठीक है ना। अब यहाँ से लेके यहाँ तक का टारगेट आपको मिला और ये कितना है, ये टारगेट है आपका छः सौ पंचानवे, यानी सात सौ से लेके ये है आठ सौ, ये सौ पॉइंट है, ये हंड्रेड पॉइंट का टारगेट है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये हंड्रेड पॉइंट का टारगेट है। फिर देखिए फिर नीचे आती है और आपने जहाँ पे, अ, स्विंग बनाया था ये स्विंग पे आके फिर से सपोर्ट लेती है और ये ट्वेंटी डेज का, अ, ये ट्वेंटी डेज का है आपका मूविंग एवरेज, इस पे आके फिर से सपोर्ट लेके फिर ऊपर जाती है। देखो यहाँ आई, यहाँ से फिर, तो कितना बढ़िया काम किया है आज। कौन तो आज नहीं, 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 कल थी एक्सपायरी, आज नहीं है। बैंक ने आज तो निफ्टी का एक्सपायरी था, सॉरी आज, अ, गुरुवार है ना। तो देखो यहाँ पे और यहाँ से फिर वापस यहीं पे आती है। देख लो कितना बढ़िया आज का मार्केट रहा। देखो ये हाई, ये लो से लो, ये लो को लो, लो से लो, लोअर लो, पूरा लोअर लो पे ब्रेक करते चली गई और फिर यहाँ आके क्लोज कर दी। कितना बढ़िया मार्केट थी आज। ये पंद्रह मिनट के चार्ट पे दिखा दूँ। यह है आठ तारीख, नहीं सॉरी, ये है नौ तारीख आज की। और ये देखो, ये पंद्रह मिनट की कैंडल लो है और ये पंद्रह मिनट कैंडल का हाई है, ठीक है। ये एक पंद्रह मिनट का कैंडल ओपन होती है, फिर थोड़ा सा मार्केट नीचे आता है, फिर इस ये ब्रेक कर देता है इस रेजिस्टेंस को। ये रेजिस्टेंस को ब्रेक किया इसने। ब्रेक करने के बाद देख लो आप, मार्केट यहाँ जाती है और फिर आके यहाँ पे सपोर्ट लेती है। आपका वही सेटअप देख लो। फिर यहाँ से जाने के बाद जब ये यहाँ पे ये ब्रेक कर दी, अब यहाँ पे हमारा एंट्री बन गया और ये है टारगेट हमारा। और यहाँ से यहाँ का टारगेट आप देख लो, ये हो गया 750 से लेके 850। यहाँ भी 100 पॉइंट का टारगेट है, एकदम सेफ टारगेट। बहुत बहुत अच्छा आज का मार्केट बहुत अच्छा था, ठीक है ना, एकदम सेफ, कोई नो रिस्क वाला टारगेट था आज। चलो भाई अब आ जाओ, इधर आ जाओ, देख लेते हैं। देखो आज Bank Nifty ये देखो यहाँ पे ओपन हुई, ये हाई लगाई और ये छोटा सा बॉडी बहुत छोटी सी है। तो देखो यहाँ पे ये तीन कैंडल हो गई और इन दोनों कैंडल से इसका जो ये विग है ऊपर है, यानी अभी कल भी उम्मीद है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी, ठीक है ना। और देखो ये है पहला सपोर्ट, पहला रेजिस्टेंस, ये है दूसरा रेजिस्टेंस और ये है तीसरा रेजिस्टेंस। और सपोर्ट में आ जाओ आप, ये है पहला सपोर्ट और ये है दूसरा सपोर्ट, ये है तीसरा सपोर्ट। तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस को आपको देखते जाइए और जब सपोर्ट रेजिस्टेंस पे मार्केट आए तो उस टाइम में आपको अलर्ट रहना है। बिल्कुल जैसे सपोर्ट पे पहुंचे या रेजिस्टेंस पे पहुंचे अलर्ट हो जाओ। अगर उसको ब्रेक कर देती है तो ठीक है, रुके रहो। अगर वहां पे आके रुक जाती है, फिर नीचे आती है, फिर से वापस जाके वहां पे रुकती है, फिर नीचे आती है, तो समझ लो तीसरी बार निकल जाना वहां से। दो बार में ही निकल जाओ, एक बार ऊपर गई नीचे आई, अगर ऊपर जाके फिर से नीचे आती है, ती, तीसरी बार जब ऊपर गई तो निकल जाना है, नहीं तो भाई खतरा है, आपका लॉस हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग इस पे चले, चलो आज पंद्रह मिनट पे चलते हैं। आज पंद्रह मिनट पे देखते हैं कि इसका सपोर्ट कहाँ पे है, रेजिस्टेंस कहाँ पे है।
देखो अब हम Bank Nifty को कल कैसे ट्रेड करेंगे वो देख रहे हैं। इसने देखो ये यहाँ पे तिरालीस छः सौ पचास और ये हो गया तिरालीस सात सौ पचास। ये सौ पॉइंट का, ये सौ पॉइंट है। या इसके बीच में अगर Bank Nifty ओपन हो जाए कल तो हम इसको कैसे ट्रेड करेंगे। देखिए अब आज के जैसा ही देख लो। देखो आज, आज इसने कैसे किया, आज ये जो प्राइस एक्शन बना हुआ है ये ऊपर गए नीचे, ये वाला जो यहाँ पे देखो सस्टेन नहीं किया तो ऐसा प्राइस एक्शन बनाया। अगर यहाँ पे ये सस्टेन करती है या नहीं करती है, फिर ऐसे ऊपर जाएगी, ऊपर जाके और फिर वापस नीचे आए, एक कैंडल दो कैंडल जो भी बनाना हो ऐसे बनाए, और बनाने के बाद में ये फिर से ऊपर जाए, फिर ऐसा ही ये ऐसे बनाएगी ना, तो ये हमारा एंट्री पॉइंट होगा। जैसे यहाँ पे है देख लो, ये, ये क्या किया, यहाँ नीचे आई और फिर ऊपर गई, तो ये हमारा, ये इसका हाई जो है ये हमारा एंट्री हो गया, एंट्री पॉइंट, और ये हमारा टारगेट हो। <coughs> तो इसके बाद में हमारा ये ऊपर जो जितना भी ऊपर जाएगी वो हमारा टारगेट होगा। तो टारगेट क्या होगा ये आपको बता दें, तो हमारा पहला टारगेट ये होगा, कितना, तिरालीस आठ सौ पचास, तिरालीस आठ सौ पचास। दूसरा टारगेट तिरालीस नौ सौ पचास और तीसरा टारगेट चौवालीस हजार। ये हमारा फ्लैट में कॉल साइड का टारगेट है। पुट साइड में क्या होगा, अगर ये पुट साइड में आएगी, यहाँ पे अगर ये सस्टेन करके ऊपर गई तो ठीक है, तब तो सीधे में ही अपने को एंट्री लेना है। अगर सस्टेन करके आ, ये यहाँ पे सस्टेन नहीं करती है, ओपन हो, अगर ये ओपन हो के और सीधा नीचे आए जैसे आज हुआ है, तो फिर हम एक बाउंस बैक का यहाँ पे एक स्विंग का उम्मीद रखेंगे कि यहाँ पे एक स्विंग बना दे, स्विंग बना के ये फिर से वापस नीचे आए, तो ये होगा हमारा एंट्री पॉइंट, ठीक है। और यहाँ पे हम, हम ये देखो यहाँ पे क्लोज हो गई ना, जहाँ क्लोज हो गई वहीं पे हमारा एंट्री होगा, जो दूसरी कैंडल का फॉर्मेशन होगा वहीं पे हमारा एंट्री होगा। तो और हमारा टारगेट आज क्या रहने वाला है, कल के लिए हमारा टारगेट क्या रहने वाला है, हम ये देख लेते हैं। हमारा टारगेट होगा, पहला टारगेट इस पे तो ये करेगी, स्विंग बनाएगी अगर तो तिरालीस छः सौ, तिरालीस छः सौ, तिरालीस पाँच सौ पचास। और फिर ये ये देख लेना, ये है, इसको ध्यान रखना है आप लोग, ठीक है। और तिरालीस पाँच सौ, तिरालीस चार सौ पचास, तिरालीस पाँच सौ पचास, तिरालीस चार सौ पचास, ये हमारा पुट साइड का टारगेट है। अगर ये फ्लैट ओपन होती है तो, अगर गैप अप ओपन हो गई तो क्या करना है, देखो यदि गैप अप ओपन हो गई तो हम क्या करेंगे ये देखना है। देखिए यदि Bank Nifty चौवालीस हजार के ऊपर ओपन हो जाए, ये देखो इसने हाई कहाँ लगाया है, तिरालीस नौ सौ के करीब पहुंच चुकी है, यानी चौवालीस के, देखो ये कल के हाई को, देखो एक चीज और दिखा दूं आपको, देख लो यार, ये बराबर ये स्विंग को ब्रेक करी, ये सात तारीख है, सात तारीख के स्विंग को ये जो हाई है इसको आठ तारीख ने ब्रेक किया, आठ तारीख के देखो आठ तारीख के हाई को ये नौ तारीख ने ब्रेक, ब्रेक किया, ठीक है। हाई लगाता जा रहा है और हाई एक के बाद एक, यही है ना प्राइस एक्शन जो हम ट्रेड करते हैं, प्राइस एक्शन यही चीज है ना। देखो ना, अब अगर कल इस ये चौवालीस तिरालीस हजार नौ सौ से चौवालीस हजार के बीच में कहीं भी ओपन हो, नहीं सॉरी, ये चौवालीस हजार के ऊपर चौवालीस एक सौ के बीच में कहीं भी ओपन हो जाए और ओपन होके अगर ये सस्टेन करके ऊपर जाएगी तो कोई बात नहीं, जो पहले कैंडल होगी, पहले जो पहले कैंडल ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करके क्लोज करेगी। अब यहाँ चाहे जहाँ करे, चाहे यहाँ कर दे, यहाँ कर दे या यहाँ कर दे, उसके बाद जब दूसरी कैंडल का फॉर्मेशन होगा तो हम यहाँ पे, चूंकि देखो यहाँ पे ये घंटे आधा घंटे से 45 मिनट से 50 मिनट से सस्टेन करी है, तो ये ऐसा नहीं है कि ये ब्रेक करके रुक जाएगी, ऐसा नहीं है, ये ऊपर जाएगी तो हम सीधा जाएंगे, ठीक है ना, यहाँ पे एंट्री ले लेंगे, ये हमारा एंट्री पॉइंट होगा, ये हमारा एसएल होगा। लेकिन यदि ये सस्टेन नहीं करती है, अगर ये सस्टेन ना करे बस खाली ओपन हो और देखो यहाँ पे चौवालीस हज़ार के ऊपर ओपन हो, ओपन हो के ऐसे कैंडल बना दे और बना के फिर दूसरी कैंडल इसको ऐसे ब्रेक कर दे, तो हम क्या करेंगे, अब हमारा रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया तो फिर हम देखेंगे कि ये ऊपर जा रही क्या, अगर ऊपर जा रही है तो जाने दो, फिर हम थोड़ा सा इंतजार करेंगे इसको वापस आने का, ऐसे वापस आ जाए। अगर ये ऐसे वापस आके यहाँ पे सपोर्ट ले ले, एक कैंडल बनाए या दो कैंडल बनाए, जो भी करे, फिर इसके बाद जब ये बाउंस बैक करेगी, यहाँ से सपोर्ट लेने के बाद जब ये ऊपर की तरफ चलेगी, तब ये जो स्विंग है इसको जब जो ब्रेक करेगी, कोई भी कैंडल ब्रेक करती है, जो कैंडल इस स्विंग को ब्रेक कर दी उसके ऊपर हमारी एंट्री बनेगी, यहाँ पे हमारी एंट्री बनेगी, ये ये कैंडल पे हमारी एंट्री पॉइंट है। और <clears throat> इस कैंडल का लो, जिस कैंडल ने ब्रेक किया है, जिस कैंडल ने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है, उस कैंडल का लो हमारा एसएल होगा, ठीक है। तो ऐसा है चौवालीस एक सौ, फिर हमारा टारगेट कितना होगा, चौवालीस दो सौ, चौवालीस तीन सौ और चौवालीस चार सौ, ये हमारा टारगेट होगा कॉल साइड का, ठीक है। और यदि गैप अप ओपन होके और नीचे की तरफ आए तो, तो फिर वही है कि अगर इसने यहाँ पे सस्टेन किया काफ़ी देर तक, आधा घंटा, पंद्रह मिनट, दस मिनट ऊपर नीचे जाके सस्टेन करके फिर नीचे की तरफ इसने यहाँ पे ब्रेक कर दिया। अगर सस्टेन करने के बाद ब्रेक करेगी तो हम जो कैंडल ब्रेक करेगी उसका जैसे लो है, इसके बाद जिस कैंडल का फॉर्मेशन होगा तो ये हमारा एंट्री पॉइंट हो जाएगा, ठीक है ना। ये कैंडल हमारा एंट्री पॉइंट हो जाएगा और ये स्विंग जो है, ये स्विंग हमारा एसएल हो, ये ये सपोर्ट जो है हमारा एसएल होगा और हमारा टारगेट ही होगा। अगर ये सपोर्ट ना करे, ये सस्टेन ना करे, सीधा ब्रेक करती है, तो फिर वही हमको करना है, ये एक स्विंग बनने का इंतजार करना पड़ेगा। कैसा करना पड़ेगा वो दिखा देता हूँ आपको। अगर ये ओपन हुई, चाहे ग्रीन हो या रेड हो उससे मतलब नहीं है, ओपन होके नीचे आई और ये इस ये जो अपना सपोर्ट है इसको ब्रेक करी, ब्रेक करने के बाद में फिर कुछ दूर आई वो ऐसे, फिर इसने क्या किया, यहाँ से वापसी कर ली, यहाँ से वापस हुई और ये सपोर्ट के पास जाती है और यहाँ से फिर वापस होती है।
जब इसको ब्रेक करेगी, ये कैंडल ने ब्रेक कर दिया तो ये हमारा एंट्री पॉइंट यहाँ पे बनता है। ये इस कैंडल का जो लो है वो हमारा एंट्री पॉइंट है। इसके बाद हम हमारा ये टारगेट होगा और ये हमारा एसएल होगा, ठीक है। तो हमको यही याद रख, यही रखना है कि यहाँ पे ओपन हो रही है, ओपन होके नीचे आ रही, नीचे होके एक प्रोजेक्शन बना रही, ठीक है। ये चीज ये आपको बनाना है, ये आपको देखना है। यहाँ पे भी बना हुआ है, वो आपको मैंने दिखा दिया, फिर से दिखा दो बोलिए तो। देखिए यहाँ पे ये है पंद्रह मिनट का चार्ट कैंडल ये, और ये देख लो यहाँ पे ओपन हुई, नीचे आई, नीचे से फिर रिजेक्शन हुआ, ऊपर आई, ऊपर आके यहाँ पे ब्रेक करी, फिर ये क्या करती है, जरा सा फिर से नीचे आती है, नीचे आके फिर वापस करती है, इसको ये रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देती है। ब्रेक करने के बाद में यहाँ से फिर ये नीचे आती है, ठीक है ना, नीचे आके और ये फिर ऊपर जाती है। तो ये जो पॉइंट है, ठीक है ना, ये पॉइंट यही हमारा एंट्री पॉइंट है। ये ये कैंडल ब्रेक करी, अब इस कैंडल हमने एंट्री लिया और ये हमारा टारगेट है। तो यही चीज़ मैं बार बार आपको बता रहा हूँ, यही चीज़ यहाँ पे भी है। यहाँ से निकलेगी, यहाँ से निकली और निकल के आई, ये ऐसा करेगी, ये हमारा एंट्री पॉइंट होगा। ये चीज़, ये आपका सेटअप है। ये अगर आप सेटअप पे पैसे कमा रहे हैं तो सही है, अगर कहीं से तुक्का लगा के पैसे कमा लिए तो वो तो तुक्का आज लगाए हैं, कल लॉस भी हो सकता है। तुक्के में मत, तुक्के में ट्रेड मत लीजिए, किसी भी हालत में तुक्का मत लगाइए। तुक्का लगाने से क्या होगा, मिलेगा मिलेगा, नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा। अगर ये कल गैप डाउन ओपन हो तिरालीस पाँच सौ से लेके तिरालीस चार सौ के बीच में यहाँ पे होती है, तो भी हम हमको क्या करना है, उसी वही करना है। अगर ये सस्टेन होके नीचे आएगी तो ये कैंडल ब्रेक करती है, यहाँ पे हम सीधा एंट्री ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है। और अगर ये सीधे सीधे ओपन हो और नीचे आ गई, अगर ये ओपन होके ही नीचे आ जाती है, पेन कहाँ चली गई, आ जाओ, यहाँ से ओपन हुई और नीचे आ जाती है। ये पाँच मिनट के बाद में पाँच मिनट का ये रेजिस्टेंस और ये ये सपोर्ट और ये रेजिस्टेंस, इसने ब्रेक किया तो हम यहाँ पे एंट्री नहीं लेंगे, हम इंतजार करेंगे बाउंस बैक का, जब ये फिर वापस जाएगी यहाँ पे, यहाँ पे वापस आएगी और वापस होने के बाद में फिर जब बाउंस बैक करेगी यहाँ पे, जैसे जो कैंडल इसको ब्रेक करेगी, देखो ये कैंडल ने ब्रेक कर दिया, अब हमारा सेट बन, सेटअप बन गया, अब हमारा सेटअप बना, अब हम यहाँ पे एंट्री ले लेंगे, ठीक है। और ये असल हमारा ये यही ये जो हमारा रेजिस्टेंस है अब देखो भाई ये क्या है, नीचे आई तो सपोर्ट हो गया, ऊपर जाएगी तो रेजिस्टेंस हो जाएगा। तो ये सपोर्ट जो है यही हमारा एसएल होगा और ये हमारा एंट्री पॉइंट है। तो और हमारा टारगेट क्या होगा, ओपन हो गया चौवालीस चार सौ से चौवालीस तीन सौ के बीच में, तिरालीस चार सौ से तिरालीस तीन सौ के बीच में। तो हमारा टारगेट होगा तिरालीस दो सौ, तिरालीस एक सौ और तिरालीस हजार। इसमें दस बीस पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। ये क्या है, हम कोई भाई हमको पता थोड़ी ना है कि कहाँ क्या होगा, हम तो बस खाली अनुमान लगा रहे हैं और इसी अनुमान के ऊपर में अब देखो अभी ये जो Bank Nifty है ना, ये ये चैनल के अंदर चल रही है। ये सात तारीख है, ये आठ तारीख है, ये नौ तारीख है और ये चैनल के बीच में चली जा रही है। देखो इसने क्या किया है, यहाँ पे ब्रेक करने की कोशिश करी लेकिन कामयाब नहीं हुई। फिर यहाँ पे ब्रेक करने की कोशिश करी, कामयाब नहीं हुई। फिर यहाँ पे इसने नीचे आई, नीचे ब्रेक करने की कोशिश की, कामयाब नहीं हुई। फिर ऊपर आई, ब्रेक करने की कोशिश की, कामयाब नहीं हो रही है। फिर ये सस्टेन करते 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 यहाँ पे लो लगाती है लेकिन कामयाब नहीं होती, फिर ऊपर जाती है। अब देखो ये जो टारगेट ये है ना, अब ये टच नहीं कर पाई है, ठीक है। ऊपर के रेजिस्टेंस को ये जो हमने ट्रेड लाइन खींचा है, ये ट्रेड लाइन को ये टच नहीं करी है, यहाँ से नीचे आ गई, यहीं से नीचे आ गई है। अब देखो कल ओपन होने के बाद में कहाँ ओपन होती है, कल क्या करती है। अगर इसके ऊपर ओपन हो गई यहाँ पे तो बात कुछ और होगी, अब यहाँ अगर ओपन होती है तो बात कुछ और होगी, वो हम लोग कल देखेंगे। तो दोस्तों ये था हमारा Bank Nifty का PREDICTION और हमारा निफ्टी का भी वीडियो देखिए। जो लोग निफ्टी में ट्रेड आप करते हो नहीं करते हो, देख के सीखिए, पढ़िए। देखो नॉलेज जो है ना कहीं ना कहीं काम आता है, अगर आपको पता रहेगा तो आपको जरूर किसी न किसी जगह पे काम आएगा। तो हमारा निफ्टी का भी वीडियो देखिए और आज के लिए इतना ही। चैनल को तो आप like subscribe comment करेंगे ही, वो तो मुझे पता है। ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।